परदे में रहने दो, परदा ना उठाओ, परदा जो उठ गया तो भी ठुले जाएगा बच्पन में ही बाल कलाकार के रूप में बेबी आश्चा ने आस्मान और बाप बेटी जैसी फिल्मों में काम करके ये तो तैंक कर लिया था कि उन्हें फिल्मों में ही अपना करियर बनाना है बेबी आश्या पारिक ने जब जमानी में कदम रखा तो वो अपने इसी खुआप को पूरा करने के लिए फिल्मों में लीड आक्टरिस का काम ढूनने लगी उस जमाने के मशुहुर फिल्मेकर विजेभर्ट ने अपनी फिल्म गूझ अठी शेहनाई के लिए आश्या पारिक को बतूल लीड काश्ट किया और फिल्म के शूटिंग शूरू हो गई एक दो दिन फिल्म के शूटिंग भी हुई फिर अचानक विजेभर्प ने आशा पारिक को ये कहकर निकाल दिया कि तुम हेरोईंग बनने के काबिल नहीं हो बाद में नासिर हुसैन ने आशा पारिक को अपनी फिल्म दिल दे के देखो में शमी कपूर के अपोजिट काश्ट कर लिया और ये फिल्म हिट हो गई आशा पारिक ने अपने दोर के हर बड़े सितारे के साथ काम किया कई बड़ी हिट फिल्में भी दिन लेकिन अपने पूरे फिल्मी सफर में आशा पारिक ने एक सितारे से दूरी बनाए रखी और वो थे टर्जडी किंग दिलिकुमार दिलीब कुमार के साथ आशा पारिक ने एक भी फिल्म में काम नहीं किया इस बारे में कभी इन दोनों की गोर से कोई रियक्शन भी नहीं आया लेकिन कुछ साल पहले ही एक फिल्म फेस्टिवल समारों में आशा पारिक ने ये कहकर सभी को सरप्राइस कर दिया था कि वो दिलीब कुमार को पसंद नहीं करती इसलिए उनके साथ कभी कोई फिल्म नहीं की अलगि आशा के इस कमेंट पर दिलीब सहाब ने कोई जवाब नहीं दिया था अब आशा पारिक ने ऐसा क्यूं कहा ये तो वही अच्छी तरीके से बता सकती है पर कुछ समय बाद ये भी स्टेटमेंट आशा पारिक की तरफ से आया कि वो दिलीब सहाब के साथ काम करने के लिए बेकरार है लेकिन अब शायद वो मौका कभी नहीं आएगा